नमस्कार, मैं भारती के पास आप देख रहे हैं N27 News. तलाक को लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने कहा कि जहां रिश्तों में सुधार की गुंजाइश न बची हो, ऐसे मामलों में तलाक को मंजूरी दे सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने अपने फैसले में कहा है कि संविधान के आर्टिकल 142 के तहत अपनी विशेष शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऐसी मंजूरी दे सकता है। जी हां, विवाह के निश्चित तौर पर टूट चुके मामलों में कपल को जरूरी वेटिंग पीरियड्स का इंतजार करने की जरूरत नहीं है। मौजूदा विवाह कानूनों के मुताबिक पति पत्नी की सहमति के बावजूद पहले फैमिली कोर्ट्स एक समय सीमा तक दोनों पक्षों को पुनर्विचार करने का समय देता है। Justice Sanjay Kishan Kaul, justice Sanjiv Khanna, A S Oka, Vikram Nath और जे के माहेश्वरी की संविधान पीठ ने कहा कि हमने ऐसे कारक भी निर्धारित किए हैं जो यह तय कर सकते हैं कि विवाह कब पूरी तरह से टूट चुका है। बेंच ने यह भी बताया कि विशेष रूप से रखरखाव, गुजारा भत्ता और बच्चों के अधिकार के संबंध में हितों को कैसे संतुलित किया जाए। पांच जजों की इस पीठ ने 29 सितंबर 2022 को सुनवाई पूरी करने के बाद इस मामले पर अपना फैसला सुरक्षित कर लिया था। अपने आदेश को सुरक्षित रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने माना कि सामाजिक बदलाव में कुछ समय लग सकता है और नए कानूनों को लागू करना समाज को अपनाने के लिए राजी करने से ज्यादा आसान हो सकता है। बहरहाल इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने भारत में विवाह में परिवारों की महत्वपूर्ण भूमिका को भी स्वीकार किया है। बता दें, संविधान पीठ को भेजा गया मूल मुद्दा यह था कि क्या आपसी सहमति से तलाक के लिए इच्छुक जोड़ों को हिंदू विवाह अधिनियम की धारा तेरह बी के तहत निर्धारित अनिवार्य प्रतीक्षा अवधि का पालन करना जरूरी है या फिर अनुच्छेद 142 के तहत अपनी विशाल शक्तियों का प्रयोग करते हुए सुप्रीम कोर्ट द्वारा इसे माफ किया जा सकता है, जिससे तलाक हासिल करने के लिए लंबी न्यायिक कार्रवाई के लिए बता दें फैमिली कोर्ट गए बगैर सहमति वाले ऐसे जोड़ों के बीच जिनमें रिश्तों में सुधार की गुंजाइश नहीं बची हो, तलाक को मंजूरी देनी चाहिए। हालांकि सुनवाई के दौरान संविधान पीठ ने इस मुद्दे पर विचार करने का फैसला लिया है कि क्या विवाहों को निश्चित तौर पर टूटने के आधार पर खत्म किया जा सकता है। अभी के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए N27 News.
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।